हेलो बच्चों, स्वागत है आपका PIE CLASSES में। आज की वीडियो क्लास इलेवेंथ के लिए है। जैसे कि आपके फर्स्ट टर्म के एग्ज़ाम कंप्लीट हो चुके हैं और सेकंड टर्म आपका स्कूल में स्टार्ट हो चुका होगा। तो सेकंड टर्म का Geography का जो पहला चैप्टर हमें करना है वो है chapter8, और chapter8 में भी हमें वायुमंडल का संगठन, ये हमें और संरचना, ये हमें करना है पहला चैप्टर। तो आइए स्टार्ट करते हैं बिना समय व्यतीत करे। तो चैप्टर में सबसे पहले दे रखा है वायुमंडल। अब वायुमंडल होता क्या है? देखो, हम लोग दिन में दो तीन बार भोजन करते हैं, सभी करते हैं, तथा कई बार पानी पीते हैं क्योंकि पानी बहुत ज़रूरी है। लेकिन सांस कैसे लेते हैं? सांस तो लगभग हम हर सेकंड लेते रहते हैं, ठीक है। तो जीवित रहने के लिए, और सांस लेने का कैसे लेते हैं? वायु से सांस लेते हैं। तो जीवित रहने के लिए हमें नहीं, प्रत्येक जीवित व्यक्ति यानी जो भी सजीव हैं, जिनमें भी सांस है, उनको वायु सभी जीवों के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। क्यों? क्योंकि बिना वायु के जीवन हमारा संभव नहीं है। तो मनुष्य जैसे कुछ जीव बिना भोजन और पानी के कुछ दिन या कुछ समय तक ही जीवित रह सकते हैं, ये बात आप सबको पता है। किंतु सांस लिए बिना हम कुछ मिनट भी जीवित रहना संभव नहीं है। और इसे मनुष्य के लिए नहीं है, सभी प्रकार के जीवों की बात हो रही है। यही कारण है कि हमें वायुमंडल का विस्तार से ज्ञान होना चाहिए। अब वायुमंडल होता क्या है ये पढ़ेंगे अब हम। तो वायुमंडल विभिन्न प्रकार के गैसों का मिश्रण है, ठीक है, कई प्रकार की गैसें हैं इसके अंदर, और यह पृथ्वी को चारों ओर से ढके हुए है। जो हमें, जहां हम सांस ले रहे हैं, जो हमें आसमान की तरफ देखते हैं, तो ये सब क्या है? ये वायुमंडल ही है, और ये वायुमंडल ने पृथ्वी को चारों ओर से घेरा हुआ है। तो पृथ्वी के चारों ओर वायु का जो आवरण है, जो, जो वायु ने घेरा हुआ है, इसी को वायुमंडल हम कहते हैं। यह वायु का आवरण पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण बल की वजह से पृथ्वी के चारों ओर, किसकी वजह से? ग्रेविटेशनल फोर्स, गुरुत्वाकर्षण जो बल है, इससे पृथ्वी के चारों ओर कंबल के रूप में चिपका हुआ है। इसकी भी एक लिमिट है, कितने किलोमीटर तक हम आगे अभी इसी चैप्टर में पढ़ने वाले हैं, उससे ये चिपका हुआ है तथा पृथ्वी का एक महत्वपूर्ण अंग है, क्योंकि इस वायुमंडल के बिना पृथ्वी पर जीवन संभव नहीं है। पृथ्वी पर जीवन का अंश, यानी जीवन जो चल रहा है पृथ्वी पर जीवों का, ऐसी वायुमंडल की वजह से ही संभव है। वायुमंडल में मनुष्य और जीवों के जीवन के लिए आवश्यक, आवश्यक क्या चीज़ है? जैसे ऑक्सीजन तथा पौधों के जीवन के लिए कार्बन डाइऑक्साइड पाई जाती है। किसमें? इसी वायुमंडल में पाई जाती हैं ये दोनों गैसें।
वायुमंडल का निन्यानवे प्रतिशत भाग भूपृष्ठ से 32 किलोमीटर की ऊंचाई तक ही सीमित है। यानी जो हमारी पृथ्वी की सतह है, जो ज़मीन है, इसका जो निन्यानवे प्रतिशत भाग है वो बत्तीस किलोमीटर की ऊंचाई तक ही है और बाकी एक प्रतिशत बत्तीस किलोमीटर की ऊंचाई के बाद है। यानी मेन जो वायुमंडल है वो बत्तीस किलोमीटर की ऊंचाई तक ही है। आइए अब वायु क्या होती है, वायु के बारे में पढ़ते हैं। विभिन्न गैसों के मिश्रण को वायु कहते हैं। यानी जो वायु, हवा जो चल रही है, इसमें भिन्न भिन्न प्रकार की गैसें हैं और यह जो वायु है यह रंगहीन है, यानी इसका कोई रंग नहीं है, क्योंकि आप जब देख सकते हो आर पार पारदर्शी होती है, कोई रंग तो है ही नहीं इसका, इसकी कोई गंध नहीं है और ना ही इसका कोई स्वाद है। इसी तरह से पानी होता है। वायु में अनेक महत्वपूर्ण गैसें होती हैं, जैसे nitrogen, oxygen, argon, carbon dioxide, neon, helium, ozone, hydrogen, methane, krypton, xenon, ये सारी गैसें इसमें पाई जाती हैं। गैसों के अलावा और क्या होता है वायुमंडल में? वायुमंडल में जलवाष्प होते हैं तथा धूल कण भी उपस्थित रहते हैं। अब इनके बारे में हम डिटेल में पढ़ेंगे। अब आ गया वायुमंडल का संगठन, कंपोजिशन ऑफ एटमॉस्फेयर। वायुमंडल मुख्यतः कुछ गैसों, यानी इसमें क्या क्या होती हैं, गैस होती हैं वायुमंडल में, जलवाष्प होते हैं और धूल कण होते हैं, इनसे बना हुआ होता है। वायुमंडल की जो ऊपरी परत है उनमें गैसों का अनुपात बदलता रहता है। और कैसे बदलता रहता है? जैसे कि 120 किलोमीटर की ऊंचाई, यानी कहाँ से, ज़मीन से, पृथ्वी से 120 किलोमीटर की ऊंचाई पर ऑक्सीजन की मात्रा ना के बराबर रह जाती है, यानी वहाँ फिर ऑक्सीजन नहीं है 120 किलोमीटर की ऊंचाई के बाद। तथा कार्बन डाइऑक्साइड और जलवाष्प, ये गलत लिखा हुआ है, जलवाष्प है, जलवाष्प नहीं, जलवाष्प पृथ्वी की सतह से 90 किलोमीटर की ऊंचाई तक ही पाए जाते हैं। यानी कि 90 किलोमीटर के बाद जो है ऑक्सीजन तो पाई जाती है, लेकिन कार्बन डाइऑक्साइड और जलवाष्प वगैरह वहाँ पर बिल्कुल ही खत्म हो जाते हैं 90 किलोमीटर के बाद ही। अब क्या क्या पाए जाते हैं? गैस, जलवाष्प और धूल कण। आइए अब इनके बारे में डिटेल से पढ़ते हैं। तो गैसें, वायुमंडल की गैसों का अधिकांश भाग नाइट्रोजन, कितनी है नाइट्रोजन? अठहत्तर पॉइंट आठ प्रतिशत, यानी सौ प्रतिशत में से अठहत्तर पॉइंट आठ प्रतिशत गैस तो नाइट्रोजन ही पाई जाती है। और बीस दशमलव नौ पाँच यानी लगभग इक्कीस परसेंट ये कौन सी हो गई? ऑक्सीजन। तो लगभग इक्कीस और ये निन्यानवे के आसपास तो यही हो गई, तो बहुत ही कम बाकी गैस पाई जाती हैं। इसके अतिरिक्त मुख्य गैसें कार्बन डाइऑक्साइड है, ऑर्गन और ओजोन, ये मुख्य गैसें हैं। इनके अलावा सभी गैसों का अपना अपना अलग महत्व है। ये गैसें जिस निश्चित अनुपात में वायुमंडल में पाई जाती हैं उसी अनुपात में ये बनी रहनी चाहिए, वरना जीवन के लिए कठिन परिस्थितियां पैदा हो जाएंगी।
कार्बन डाइऑक्साइड मौसम विज्ञान की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण गैस है, क्योंकि यह सौर विकिरण के लिए पारदर्शी। अब सौर विकिरण क्या होता है वो हम नेक्स्ट चैप्टर में डिटेल में पढ़ेंगे। अभी ये समझ लो सूरज जो चारों तरफ ऊष्मा छोड़ता है उसी को हम सौर विकिरण कहते हैं। तो ये जो कार्बन डाइऑक्साइड है सौर विकिरण के लिए पारदर्शी है, लेकिन पार्थिव विकिरण के लिए अपारदर्शी है। अब पार्थिव विकिरण क्या है ये भी हम नेक्स्ट चैप्टर में पढ़ेंगे। अभी मोटी मोटी बात ये समझ लो, सौर विकिरण जो सूर्य ऊष्मा छोड़ता है, पार्थिव विकिरण जो पृथ्वी ऊष्मा छोड़ती है। यह सौर विकिरण के एक अंश को सोख लेती है। क्या? Carbon dioxide. Carbon dioxide जो है सौर विकिरण के एक अंश को सोख लेती है तथा इसके कुछ भाग को पृथ्वी की सतह की ओर प्रतिबिंबित कर देती है और कुछ भाग को पृथ्वी की ओर भेज देती है। यही gas carbon dioxide green house प्रभाव के लिए पूर्णतया उत्तरदायी है। ग्रीन हाउस प्रभाव आपने साइंस में पढ़ा होगा। दूसरी गैसों का आयतन भी स्थिर है, यानी वो उनका जो वॉल्यूम है, जिस मात्रा में वो उपलब्ध हैं, वो भी कांस्टेंट है। पिछले कुछ दशकों में मुख्यतः जीवाश्म ईंधन को जलाने से, यानी लकड़ी वगैरह जो होती हैं और जो ये क्या होते हैं जो तुम्हारे जो मर जाते हैं पशु वगैरह, और जो हम ये डेड बॉडी जलाते हैं, कोयला जलाते हैं, ये जो होते हैं जीवाश्म ईंधन या जो सड़े गड़े पत्ते होते हैं उनको जो जलाते हैं, उनको जलाने से कार्बन डाइऑक्साइड के आयतन में लगातार वृद्धि वायुमंडल में हो रही है। इसके कारण क्या हो रहा है, हवा के ताप को भी बढ़ा दिया। अब जब कार्बन डाइऑक्साइड वायुमंडल में बढ़ रही है तो हवा का जो टेम्परेचर है धीरे धीरे बढ़ रहा है, लेकिन अभी वो बहुत कम मात्रा में बढ़ा, जो अभी हम ज़्यादा महसूस नहीं कर पाते। तो ओजोन वायुमंडल का दूसरा महत्वपूर्ण घटक है। अब ओजोन गैस की बात हो रही है, जो पृथ्वी की सतह से 10 से 50 किलोमीटर की ऊंचाई के बीच पाया जाता है, यानी 10 किलोमीटर के बाद और 50 किलोमीटर के बीच। ये जब हम वायुमंडल की संरचना पढ़ेंगे तो उसमें देखेंगे दूसरी परत होती है यहाँ पर, वहीं पर ओजोन गैस की लेयर पाई जाती है। और यह जो लेयर है यह एक फिल्टर का कार्य करती है तथा सूर्य से निकलने वाली पराबैंगनी किरणें यानी अल्ट्रावायलेट रेज जो होती हैं उनको अवशोषित यानी उनको ये सोख लेती है और पृथ्वी पर पहुंचने में रोकती है। ठीक है, तो ओजोन गैस की अगर लेयर हट जाए तो पृथ्वी पर जीवन जीना बहुत ज़्यादा संभव नहीं है। तो ये गैसों के बारे में था। अब जलवाष्प क्या होते हैं? जलवाष्प ये छोटे छोटे पानी के छोटे छोटे कण होते हैं। जलवाष्प वायु में उपस्थित एक परिवर्तनीय गैस है। परिवर्तनीय गैस क्यों है? क्योंकि क्योंकि भाप से जलवाष्प बनते हैं, जलवाष्प से फिर पानी बन जाता है, वो बारिश के रूप में नीचे बरस जाता है, तो ये चक्र चलता रहता है जो ऊंचाई के साथ साथ घटती जाती है।
गर्म यानी जहाँ गर्म होते हैं और आर्द्र यानी थोड़ा नमी वाले उष्णकटिबंधीय क्षेत्र में यह हवा के आयतन का चार प्रतिशत होते हैं। क्या? जलवाष्प, यानी जो हवा का आयतन है उसका चार प्रतिशत, उस हवा में जो चार प्रतिशत पाए जाते हैं वो जलवाष्प ही पाए जाते हैं। जबकि ध्रुवों जैसे ठंडे या रेगिस्तान जैसे शुष्क प्रदेश, यानी जहाँ बर्फ जमी होती है या जहाँ पे मरुस्थल है, वहाँ ये हवा के आयतन, ये वेतन नहीं है, वेतन नहीं है, ये आयतन है, आयतन का कुल एक प्रतिशत भाग से भी कम होते हैं। ठीक है, ठंडे प्रदेशों में और ज़्यादा गर्म प्रदेशों में तो एक प्रतिशत से भी कम होते हैं, बाकी जगह पर ये चार प्रतिशत से लगभग होते हैं। विषुवत वृत्त, विषुवत वृत्त का मतलब है भूमध्य रेखा से ध्रुव की तरफ, जब विषुवत वृत्त से जब ध्रुवों की तरफ चलते हैं तो जलवाष्प की मात्रा कम होती जाती है, क्योंकि धीरे धीरे वो प्रदेश ठंडे होने शुरू हो जाते हैं। वायुमंडल में जलवाष्प की मात्रा किसी स्थान की जलवायु पर भी निर्भर करती है कि वहाँ की जलवायु कैसी है। जलवाष्प सूर्य के ताप का कुछ भाग सोख लेते हैं, जलवाष्प भी सोखते हैं, तथा पृथ्वी से उत्सर्जित ताप को भी ये ग्रहण करते हैं, और पृथ्वी जो टेम्परेचर वापस छोड़ती है वायुमंडल में उसको भी ये ग्रहण कर लेते हैं। ये हम डिटेल में पढ़ेंगे कि पृथ्वी कैसे छोड़ती है नेक्स्ट चैप्टर में। इस प्रकार यह एक कंबल की तरह कार्य करते हैं, और क्योंकि वायुमंडल में है तो वायुमंडल पूरा ही कंबल की तरह कार्य करता है। यह पृथ्वी को अधिक गर्म और अधिक ठंडा होने से बचाते हैं। जलवाष्प वायु को स्थिर तथा अस्थिर होने में भी योगदान देते हैं, यानी जलवाष्प जो है वायु को कांस्टेंट और अनकॉन्स्टेंट होने में भी हेल्प करते हैं। धूलकण, अब धूलकण के बारे में पढ़ते हैं क्योंकि वायु वायु में ये तीनों चीज़ें पाई जाती हैं वायुमंडल में। तो वायुमंडल में छोटे छोटे ठोस कणों को भी रखने की क्षमता होती है वायुमंडल के अंदर। धूलकण प्राय वायुमंडल के निचले भाग में मौजूद होते हैं, यानी जो पृथ्वी से लगी हुई परत है उसमें ही ज़्यादा पाए जाते हैं। फिर भी वायु का प्रवाह यानी वायु का जो वेग आता है, जिस तेज़ी से वायु आती है, इन्हें फिर भी काफ़ी ऊंचाई तक ले जाती है। धूल कणों का सबसे अधिक जमाव उपोष्ण और शीतोष्ण, यानी जो ज़्यादा शीत ठंडे प्रदेश हैं या थोड़े से कम ठंडे प्रदेश हैं, उनमें सूखी हवा के कारण होता है, जो विषुवत और ध्रुवीय प्रदेशों की तुलना में यहाँ अधिक होते हैं। यानी ये ऐसे प्रदेशों में पाए जाते हैं जो ना तो बहुत ज़्यादा ठंडे और ना बहुत ज़्यादा गर्म, ये बीच के यानी जिसको उष्णकटिबंधीय बोलते हैं, उपोष्ण और शीतोष्ण में यही ज़्यादा पाए जाते हैं, जैसा कि हमारा भारत जैसी कंडीशन है यहाँ पर। धूलकण आर्द्रता को ग्रहण कर, यानी नमी को ही ग्रहण कर लेते हैं और ग्रहण करने के लिए केंद्रक का भी कार्य करते हैं, और ये मेघों का निर्माण करने में भी सहायक होते हैं। क्या? धूलकण। जो बादल होते हैं उनमें क्या होता है, उनमें धूलकण तो होते ही हैं बहुत सारे, और पानी, जलवाष्प, ये सब कुछ होता ही है। ये धूलकण विभिन्न स्रोतों से प्राप्त होते हैं, इनको प्राप्त करने के स्रोत अलग-अलग हैं। इनमें सूक्ष्म मिट्टी, जो बहुत ही बिल्कुल पतली मिट्टी होती है, धूल, समुद्री नमक, जब किसी चीज़ को जलाते हैं तो धुआं उठता है, धुएं की जो कालिख होती है उससे, राख से, और जो वायुमंडल में उल्कापात, उल्का जो गिरती रहती है, उल्का के कण इसमें शामिल होते हैं। ये धूल कण हमारे जीवन के लिए बहुत ही उपयोगी होते हैं। इस प्रक्रिया से बादल बनते हैं और वर्षा भी इसी कारण होती है। धूलकण सूर्य के ताप को रोकने तथा उसे परावर्तित करने का कार्य भी करते हैं, यानी सूर्य के ताप को भी रोक लेते हैं और सूर्य की जो किरणें आती हैं उनको परावर्तित भी कर देते हैं, यानी उनकी डायरेक्शन चेंज कर देते हैं। ये सूर्योदय तथा सूर्यास्त के समय आकाश में लाल तथा नारंगी रंग की छटाओं का निर्माण करते हैं, यानी जो सूर्योदय और सूर्यास्त के समय आपको सूर्य लालिमा दिखाई देती है वो इन धूल कणों के कारण ही दिखाई देती है। अब जो वायुमंडल में गैसें पाई जाती हैं उनका मुख्य उनका थोड़ा सा वर्णन यहाँ पर किया गया है कि वायुमंडल कई गैसों का मिश्रण है, सब जानते हैं। गैसों के अतिरिक्त वायुमंडल में जलवाष्प, धूलकण उपस्थित रहते हैं। तो कुछ गैसों का हम वर्णन इस प्रकार कर रहे हैं। सबसे ज़्यादा नाइट्रोजन पाई जाती है, सबको पता है नाइट्रोजन। इस गैस की प्रतिशत की मात्रा सबसे अधिक है अठहत्तर पॉइंट आठ प्रतिशत। यह वायुमंडल की महत्वपूर्ण गैसों में से एक है। नाइट्रोजन से पेड़ पौधों के लिए प्रोटीन का निर्माण होता है, जो भोजन का मुख्य अंग है। किसके? पेड़ पौधों के लिए। ऑक्सीजन, ऑक्सीजन को जीवनदायिनी गैस माना जाता है, क्योंकि ऑक्सीजन ना हो तो मनुष्य या जीव जीवित ही नहीं रह पाएंगे, क्योंकि इसके बिना हम सांस नहीं ले सकते। वायुमंडल में ऑक्सीजन की मात्रा बीस पॉइंट नौ पाँच प्रतिशत है। ऑक्सीजन के अभाव में हम ईंधन नहीं जला सकते, यानी कुछ चीज़ जलेगी भी नहीं। अगली कार्बन डाइऑक्साइड, यह सबसे भारी गैस है और इस कारण यह सबसे निचली परत में ही पाई जाती है। वायुमंडल में केवल 0.03 प्रतिशत होते हुए भी कार्बन डाइऑक्साइड महत्वपूर्ण गैस है, क्योंकि यह पेड़ पौधों के लिए अति आवश्यक गैस है। इसके बाद ओजोन आ गया। यह वायुमंडल में अधिक ऊंचाइयों पर ही अति न्यून मात्रा में मिलती है। यह सूर्य से आने वाली खतरनाक पराबैंगनी विकिरण यानी अल्ट्रावायलेट रेज को अवशोषित, उन्हें सोख कर अवशोषित कर लेनी है, सोख लेती है। एरोसेल्स क्या होते हैं? वायुमंडल में जल के कण, carbon dioxide, ozone, xenon, krypton, neon, argon तथा बड़े ठोस कण मिलकर एरोसेल्स कहलाते हैं। यानी उन सबको कलेक्टिव वे में क्या बोलते हैं? एरोसेल्स। अब सबसे लास्ट टॉपिक इस चैप्टर का, वायुमंडल की संरचना, यानी वायुमंडल में है क्या क्या, कितनी परतें हैं, क्या है। कहता तापमान यानी टेम्परेचर और वायुदाब एयर प्रेशर के आधार पर वायुमंडल को पांच प्रमुख परतों में बांटा गया, क्योंकि सभी जो परतें हैं सब में एयर का प्रेशर अलग-अलग है, टेम्परेचर सबका अलग-अलग है। इसी के आधार पर कितनी किलोमीटर पर कौन सी परत है, ये सब हम पढ़ने वाले हैं। रासायनिक संगठन यानी केमिकल जो कॉम्बिनेशन है, कंपोजिशन है, के आधार पर वायुमंडल को दो विस्तृत परतों में बांटा जाता है, होमोस्फेयर और हेट्रोस्फेयर। लेकिन तापमान और वायुदाब के आधार पर पांच, जो ऊपर वाला तापमान और वायुदाब के आधार पर यही हमें पढ़ना है।
किंतु तापमान व गैसों के संगठन के आधार पर इनको निम्नलिखित परतों में बांटा गया है और यही मैं पढ़ना, देखो ये आपको चित्र में दिखाई दे रहे हैं, पांच परतें हैं। सबसे पहले क्षोभ मंडल, समताप मंडल, मध्य मंडल, आयन मंडल और बाह्य मंडल। ये हमारी पृथ्वी दिखाई दे रही है नीचे, और इसके ऊपर ये अलग-अलग ब्लू कलर के लाइट या डार्क करके जो दिखाया गया ये हमारे क्या हैं, वायुमंडल की परतें हैं। थोड़ा सा और यहाँ पर क्लियर दे दिया है, ये देखिए ये इस तरह से बना के दे रखा है। ये हमारी पृथ्वी है। आइए अब इनके बारे में पढ़ते हैं। तो सबसे पहला जो है हमारे पास क्षोभ मंडल। क्षोभ मंडल ये आपको दिखाई भी दे रहा होगा। यह वायुमंडल की सबसे निचली परत है जो पृथ्वी से लगी हुई है, यानी जो हम जहाँ हम रह रहे हैं, जहाँ हम सांस ले रहे हैं, जहाँ हम गर्म हवा गुबा के क्या बोलते हैं, सॉरी गुब्बारों को छोड़ते हैं, जहाँ तक गुब्बारे उड़ते हैं, एरोप्लेन उड़ते हैं, ये सब हमारे क्षोभ मंडल में ही होते हैं और जहाँ से बारिश होती है। यह वायुमंडल की सबसे निचली परत है। इसकी औसत ऊंचाई यानी एवरेज जो ऊंचाई है तेरह किलोमीटर, कहीं पर आठ किलोमीटर भी है, कहीं पर दस है, कहीं पर नौ, तो एवरेज जो है वो तेरह किलोमीटर है। इसकी ऊंचाई भूमध्य रेखा पर अट्ठारह किलोमीटर तथा ध्रुवों पर आठ किलोमीटर है। यानी भूमध्य रेखा यानी पृथ्वी के बीचों बीच अट्ठारह किलोमीटर है और ध्रुवों पर यह आठ किलोमीटर रह जाता है। ऋतु और मौसम यानी जो भी मौसम है हमारा, मौसम से संबंधित सभी घटनाएं इसी परत में घटित होती हैं। यह परत मानव के लिए अत्यधिक उपयोगी है। भूमध्य रेखा या विषुवत वृत्त एक ही बात है, पर क्षोभ मंडल की ऊंचाई अधिक नहीं है। देखो ठीक है, कहाँ पर, भूमध्य रेखा पर ज़्यादा अधिक ना होने का जो कारण बताया गया है वहाँ, उसका कारण क्या है, वहाँ चलने वाली तेज वायु का प्रवाह है जो ऊष्मा को पर्याप्त ऊंचाई तक ले जाता है। ठीक है, ऊष्मा यानी टेम्परेचर। इसके अलावा क्षोभ मंडल में मौसम संबंधी सभी घटनाएं जैसे बादल बनना, बारिश होना, संघनन आदि सभी जितनी भी मौसम से संबंधित घटनाएं हैं वो सब इसी परत में घटती हैं, यानी कि लगभग 10 से 13 किलोमीटर की ऊंचाई तक। कहाँ से, ज़मीन से। इस मंडल में ऊंचाई के साथ साथ तापमान कम होता जाता है। जैसे जैसे हम ऊंचे चलते हैं वैसे वैसे टेम्परेचर हमारा डाउन होता है। जैसे आपने देखा होगा पहाड़ी इलाकों में जब हम पहाड़ पर ऊपर चढ़ते जाते हैं तो टेम्परेचर हमारा डाउन होता जाता है। और कितनी ऊंचाई पर कितना टेम्परेचर डाउन होता है, इस परत में प्रत्येक एक सौ पैंसठ मीटर की ऊंचाई पर तापमान एक डिग्री सेल्सियस घटता चला जाता है, हर एक सौ पैंसठ मीटर पर। इसी परत में धूलकण तथा जलवाष्प सबसे अधिक मात्रा में पाए जाते हैं। होते तो और भी परतों में, लेकिन सबसे ज़्यादा यहीं पाए जाते हैं। जैविक क्रिया के लिए भी यह परत सबसे महत्वपूर्ण है। क्षोभ मंडल और समताप मंडल, क्षोभ मंडल के बाद अगला जो मंडल आता है वो समताप मंडल है। तो दोनों को जो अलग करने वाली रेखा है, दोनों को जो अलग करने वाला भाग है, उसे क्षोभ सीमा हम कहते हैं। भूमध्य रेखा के ऊपर क्षोभ सीमा में हवा का टेम्परेचर माइनस इक्कीस डिग्री सेल्सियस और ध्रुवों पर माइनस पैंतालीस डिग्री सेल्सियस होता है। देखो कितना माइनस चला जाता है, दस किलोमीटर ऊपर जाती।
और होता है। यहाँ पर तापमान स्थिर होने के कारण इसे क्षोभ सीमा कहा जाता है। वहाँ पर टेम्परेचर जो है स्थिर हो जाता है, इसलिए क्षोभ सीमा कहते हैं। देखो क्षोभ सीमा कौन सी है, मैं आपको ये दिखाता हूँ। ये जो पहली हमारी दिखाई दे रही है, ये ये जो पहला हमारा ये दिखाई दे रहा है, ये हमारा क्षोभ सीमा होती है। इसके बाद ये ओजोन परत, फिर समताप मंडल, और समताप मंडल के बाद ये समताप सीमा आ गई, यानी जो मंडल है उसके ऊपर वही सीमा हमारे पास आ जाती है। नेक्स्ट नेक्स्ट आ गया हमारा समताप मंडल। ये सेकंड परत है स्ट्रेटोस्फेयर। क्षोभ सीमा के बाद यह परत 50 किलोमीटर तक, यानी 10 से 13 किलोमीटर तक तो हमारी क्षोभ मंडल है। उसके बाद अगले ज़मीन से ही यानी कि लगभग 10 से 50 किलोमीटर तक यह है। इसके निचले भाग में 20 किलोमीटर की ऊंचाई तक तापमान में कोई परिवर्तन नहीं आता, इसीलिए इसे समताप मंडल हम कहते हैं। यानी जब ये परत शुरू होती है उससे नीचे के जो 20 किलोमीटर हैं इस परत के शुरू होने के, वहाँ टेम्परेचर में कोई भी चेंज नहीं आता, टेम्परेचर बिल्कुल सेम रहता है, यानी समान रहता है, इसीलिए इसको समताप मंडल भी कहते हैं। इसके ऊपर 50 किलोमीटर की ऊंचाई तक फिर तापमान में वृद्धि होती है, फिर तापमान बढ़ना इसके ऊपर जहाँ पर ये कांस्टेंट हो गया, फिर उसके बाद ये बढ़ना शुरू होता है। इस परत के निचले भाग में ओजोन गैस उपस्थित है, ओजोन गैस की लेयर उपस्थित है जो सूर्य से आने वाली पराबैंगनी विकिरण का अवशोषण करती है तथा पृथ्वी को तीव्र व हानिकारक तत्वों से बचाती है। समताप मंडल की ऊपरी परत को समताप सीमा कहते हैं, जहां मैंने बताया आपको। देखो चित्र में दोबारा दिखाता हूं मैं आपको, ये आ गया हमारा चित्र। तो ये जो आपको दिखाई दे रही है ये ओजोन परत होती है, और ये जब समताप मंडल शुरू होता है तो उसके शुरुआत में ही आ जाती है, और ये इस तरह से पूरी पृथ्वी को ये घेरे हुए है। इसके बाद यहाँ पर ये आ गया, ये हमारी समताप सीमा है। फिर ये तीसरा आ गया मध्य मंडल बोलते हैं हम जिसको। आइए अब उसके बारे में पढ़ते हैं। ये आ गया हमारा मध्यमंडल या मीसोस्फेयर। इस परत का विस्तार 50 से 80 किलोमीटर की ऊंचाई तक होता है। 50 किलोमीटर तक तो क्या हो गया समताप मंडल, फिर अगले 30 किलोमीटर यानी 50 से 30 किलोमीटर वो 80 किलोमीटर मध्य मंडल है। इस परत में ऊंचाई के साथ तापमान में गिरावट आती है। देखो समताप मंडल में या तो स्थिर रहता है या ऊंचाई पर बढ़ने से वो बढ़ता जाता है। अब यहाँ पर फिर उसमें गिरावट आ जाती है, टेम्परेचर फिर से कम होने लगता है। 80 किलोमीटर तक जब पहुँच जाते हैं तो टेम्परेचर माइनस सौ डिग्री सेल्सियस हो जाता है। अगर आप लोगों ने आयरन मैन वाली फिल्म बच्चों देखी हुई है, जब वो अपना पहला सूट बनाता है और वायुमंडल में ऊपर की तरफ जाता है तो एक स्टेज ऐसी आती है जब उसके सूट पर बर्फ़ जम जाती है, तो वो यही मंडल होता है जहाँ माइनस टेम्परेचर में वो पहुँच जाता है और वहाँ बर्फ़ उसके सूट पर जम जाती है।
तो मध्यमंडल की ऊपरी परत को हम क्या कहते हैं? मध्य सीमा, क्योंकि मध्यमंडल के ऊपर है। आइए अब अगला जो मंडल है, चौथा मंडल, वो आयन मंडल है, आयनोस्फीयर। इस परत का विस्तार 80 किलोमीटर से 400 किलोमीटर तक है। यहाँ उपस्थित गैस के जो कण हैं वो विद्युत आवेशित होते हैं, यानी पॉजिटिव नेगेटिव उनमें होता है, विद्युत आवेशित होते हैं। इन्हें क्या कहते हैं हम? आयन, और इसीलिए इसका नाम भी आयन मंडल पड़ गया। आयन मंडल पृथ्वी से भेजी गई रेडियो तरंग, अगर हम नीचे से रेडियो की तरंगें भेजें तो ये उनको परावर्तित करके उनको वापस पृथ्वी की तरफ ही वापस भेज देती है, ऊपर आगे ज़्यादा जाने नहीं देती है। इस परत में ऊंचाई बढ़ने के साथ तापमान में वृद्धि शुरू हो जाती है। देखो, सबसे पहले क्षोभ मंडल में ऊंचाई बढ़ने के साथ कम हो गया, फिर समताप मंडल में पहले भी बीस किलोमीटर कांस्टेंट रहा, बढ़ा नहीं, उसके बाद थोड़ी थोड़ी वृद्धि हो जाती है। फिर अगला जो मंडल आता है मध्य मंडल, उसमें फिर टेम्परेचर गिरना शुरू हो जाता है और माइनस सौ तक चला जाता है। जब आयन मंडल शुरू हो जाता है तो इसमें तापमान में वृद्धि शुरू हो जाती है। बाह्य मंडल एक्सोस्फीयर, आयन मंडल के ऊपर वायुमंडल की सबसे ऊपरी परत है जिसे बाह्य मंडल कहते हैं, और 400 किलोमीटर के बाद है ये। यह सबसे ऊंची परत है तथा इसके बारे में जानकारी भी बहुत ही कम उपलब्ध है। इस परत में सभी घटक यानी जो भी इसमें पाया जाता है वह बहुत ही विरल है, यानी दूर दूर, काफ़ी दूर दूर होते हैं एक दूसरे से, जो धीरे धीरे इसके बाद जो अंतरिक्ष आता है उस अंतरिक्ष में विलीन हो जाते हैं। यानी ये परत ये कब अंतरिक्ष में विलीन हो जाती है पता भी नहीं चलता। तो ये थी हमारी वायुमंडल की संरचना, सारी परतें इसकी पांचों परतें। एक बार मैं चित्र में आपको दिखा देता हूँ दोबारा से। ये देखिए आप चित्र देखिए। अब यहाँ पर चित्र में दिखाया भी गया, देखो क्षोभ मंडल है, क्षोभ मंडल में यहाँ विमान भी उड़ रहा है, यहाँ बादल भी बन रहे हैं, गर्म गुब्बारे भी यहीं हो रहे हैं, बारिश भी यहीं हो रही है, तो ये सब कुछ क्षोभ मंडल में होता है। फिर ये ओजोन परत आ जाती है, ये समताप मंडल आ गया लगभग पचास किलोमीटर तक। फिर मध्य मंडल है, इसमें उल्काएँ वगैरह जो होती हैं इसी मध्य मंडल में गिरती हैं, ठीक है। मध्य मंडल के बाद ये कामरान रेखा कह लो या मध्य रेखा कह लो, ये कौन सी मंडल में आ जाती है? ये ताप मंडल या आयन मंडल कह सकते हैं। ये 800 नहीं, इसको 400 ही रखो आप। तो सैटेलाइट वगैरह इसी मंडल में हमारे होते हैं। और जो सबसे आखिरी मंडल है बाह्य मंडल, यहाँ क्या पहुँच पाता है? यहाँ सिर्फ अंतरिक्ष यान ही पहुँच पाते हैं और वहाँ पर कुछ भी नहीं पहुँच पाता। ये चित्र के द्वारा इन्होंने दर्शाया भी गया है। तो बस एक छोटा सा टॉपिक और है, फिर ये हमारा चैप्टर हमारा कंप्लीट हो जाएगा। तो टॉपिक क्या है? मौसम तथा जलवायु में अंतर। वैसे तो मौसम और जलवायु के बारे में हम आगे आने वाले चैप्टर्स में ज़्यादा पढ़ेंगे। तो अब मौसम और जलवायु में मेन अंतर क्या होता है थोड़ा सा ये समझ लेते हैं। मौसम देखो, तापमान, वर्षा, वायुदाब, आर्द्रता, ठीक है, आर्द्रता यानी नमी, वायुदाब यानी एयर प्रेशर, वायु की दिशा किस दिशा में बह रही है और उसकी कितनी तेज़ी से बह रही है आदि तत्वों का जो औसत है यह मौसम कहलाता है, ठीक है। यह एक छोटे भूभाग पर छोटी अवधि अथवा दैनिक वायुमंडलीय दशाओं को अभिव्यक्त, यानी छोटे भूभाग पर होता है, छोटी अवधि के लिए होता है या दैनिक स्थिति भी इसमें मापी जाती है। अब जो जलवायु है, जलवायु भी इन्हीं सब का औसत है, ये जो चीज़ें हैं इन्हीं सब का औसत है, बस फ़र्क क्या है, वह बड़े भूभाग के लिए होता है और बड़ी अवधि के लिए मापा जाता है। इन दोनों मौसम छोटी अवधि के लिए होता है, जलवायु बड़ी अवधि के लिए होता है। जो चीज़ें हम मौसम में चेक करते हैं वही हम जलवायु में भी चेक करते हैं। देखो मौसम के तत्वों का औसत, ये जो औसत है मौसम के जो तत्व हैं, लंबी समय अवधि और बड़े भूभाग पर कई वर्षों के अध्ययन पर आधारित वायुमंडलीय दशाओं की सामान्य अभिव्यक्ति वो करता है। दोनों में फ़र्क यही है, वो छोटे अवधि और छोटे भूभाग के लिए है, ये बड़ी अवधि और बड़े भूभाग के लिए है। तो इस प्रकार ये चैप्टर एक ही वीडियो में कंप्लीट हो गया। छोटा चैप्टर था, उम्मीद करता हूँ आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। आप इस वीडियो को बार-बार देखकर इस चैप्टर को और अच्छे से समझ सकते हैं और अपने दोस्तों में भी इस वीडियो को शेयर करो ताकि उनको भी इससे लाभ मिले। धन्यवाद।